हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल एस जे हिंदी रेसिपी में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए हैं हरे बैगन की रेसिपी। हरे बैगन देखने में लौकी जैसे लगते हैं, लेकिन ये हरे बैगन हैं। तो अभी तो ये आए हैं, ताज़े ताज़े से हैं और पूरे एक किलो हैं, लेकिन एक किलो तो बहुत ज़्यादा हो जाएँगे, इतना तो मैं नहीं बनाऊँगी। अभी मैं बनाऊँगी हरे बैगन की ही रेसिपी। तो अभी इनको निकाल लेते हैं और इनको भी वॉश करेंगे। तो ये मैं सोच रही हूँ कि भर के बनाऊँ या कैसे बनाऊँ। तो अभी हम निकाल लेते जितने मुझे बनाने हैं, इतने बैगन मैंने निकाल लिया, बाकी उठा के रख दूँगी, फिर उसकी दूसरी तरीके से कोई और रेसिपी मैं बनाऊँगी। तो अभी ये बैगन मैंने रख दिया है और इतने से मैंने ले लिया है, इनको अभी हम वॉश कर लेते हैं। तो बैगन की रेसिपी तो बहुत तरह की फ्रेंड्स खाई होगी, और गोल बैगन, लंबे बैगन, बहुत तरह के बैगन आते हैं, सफ़ेद बैगन, लेकिन हर बैगन की, हर सब्ज़ी की अलग ही टेस्ट होता है ना। तो अभी हमने ले लिया है साथ में आलू और प्याज, टमाटर, बैगन। तो आज हम बनाएंगे आलू बैगन की, हरे आलू बैगन की सब्ज़ी। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और बन भी जाती है फटाफट। सिंपल सी सब्ज़ी बनती है, लेकिन टेस्ट हर सब्ज़ी का अलग होता है। जो बाकी बैगन है तो उनका टेस्ट अलग होता है, हरे बैगन का अलग होता है। तो आलू हमारी छिल गई हैं, काट लिया है मैंने, और ये बैगन को भी मैं काट लेती हूँ क्योंकि इसमें बीज भी नहीं है और बहुत मुलायम है। देखने से ही मन ललचा जाता है खाने का, तो बहुत ज़्यादा अच्छे बनते हैं ये। तो ये कभी-कभी मिल जाते हैं मार्केट में, इतनी जल्दी नहीं मिलते हैं, लेकिन कभी-कभी आ जाते हैं मार्केट में, तो जैसे ही देखो तो ले लेती हूँ मैं। तो ये बैगन मैंने काट लिया, लहसुन छील लिया, प्याज कट गया, टमाटर कट गए, तो सारी सब्जियां हमारी कट गई हैं और इनको अभी मैंने धो लिया है अच्छे से। और अभी मैं बनाना शुरू स्टार्ट करती हूँ। तो अभी मैंने चढ़ा दिया कुकर, क्योंकि हमारे आठ लोगों के लिए, आठ नौ लोगों के लिए बननी है सब्जी, तो ज़्यादा क्वांटिटी में है थोड़ी सी। तो गैस ऑन कर दिया है, सरसों का तेल डाला है मैंने और साथ में डाल दिया है हमने मेथी। मेथी दाना की छौंकी हुई सब्जी ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। उसके साथ में हमने डाल दिया है लहसुन की कलियां जो काट के रखी थी, और एक प्याज जो काट के रखा है उसको भी मैंने डाल दिया है। तो आज हम मेहमानों के लिए अपने बनाएंगे बैगन की सब्जी हरी वाली। देखते हैं पहचान पाते हैं या नहीं। तो साथ में अभी प्याज हमारे भुन गए थे, अभी हमने डाल दिया है टमाटर। चार टमाटर मैंने काट के इसमें डाले हैं, छोटे छोटे से टमाटर थे, चार डाल दिए हैं मैंने। और साथ में डाल देंगे नमक, टेस्ट के अनुसार नमक डाल देंगे।
कभी कभी जब बहुत ज़्यादा सब्ज़ी होती है तो बड़ा कुकर चढ़ाना पड़ता है, बड़े कुकर में बनाना पड़ता है, वरना इसकी अगर सूखी सब्ज़ी हम बनाएँगे तो बहुत ज़्यादा वो भी टेस्टी बनती है। तो अभी तो आज मैं रसे वाली ही बनाऊँगी, थोड़ा सा लुटपुटी वाली जैसी होती है ना, थोड़ा रसीली सी। तो अभी देख लेते हैं ढकने के बाद टमाटर हमारे गल गए हैं, टमाटर प्याज अच्छे से गल गए हैं, मिक्स हो गए हैं। और अभी हम डालेंगे मसाले तो ये है हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर। धनिया पाउडर हमारा ज़्यादा है। और साथ में डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर और इसके साथ में डाल देंगे कलर के लिए काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और इसको मिक्स करते हैं, मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे, भूनेंगे टमाटर प्याज के साथ में। तो कभी कभी होता है ना, हमारे घर में बैंगन की सब्ज़ी बहुत पसंद की जाती है, लेकिन कभी कभी होता है ना कि मेहमान भी अगर उन्होंने सुना कि हरे बैगन है तो बोले बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो मैंने कहा चलो आज हरे बैगन की ही सब्ज़ी मैं बना देती हूँ। मेहमानों को लोग ज़्यादातर करके पनीर खिलाते हैं, छोले खिलाते हैं, बट कभी कभी जब फैमिली मेम्बर्स होते हैं ना तो फिर कोई भी सब्ज़ी चल जाती है। तो अभी मैंने डाल दिया है गरम मसाला, होममेड गरम मसाला, और अभी हम डाल देंगे साथ में सब्ज़ी। तो सब्ज़ी कोई भी हो, लेकिन अगर उसको मन से बनाओ, चाहे नॉर्मल मसालों से बनाओ या बहुत ज़्यादा मसालों से बनाओ, तो अगर मन से आप बना रहे हो तो कोई भी सब्ज़ी हो बहुत ज़्यादा वो टेस्टी बनती ही बनती है। तो मेरे घर में तो इसी तरह का सिंपल खाना बनता है और ऐसे ही पसंद किया जाता है। मेरे चैनल पे आपको शुद्ध शाकाहारी वाले ही जो रेसिपी मिलेंगी। तो अभी सब्ज़ी को हमने मसालों के साथ मिक्स कर दिया है और अभी हम देख लेते हैं कि थोड़ा सा और थोड़ा सा नरम हो जाती, अच्छे से और मिक्स हो जाते हैं। तो थोड़ी देर ढकने के बाद अभी इसको हम फिर से चला देंगे, इस तरह से मिक्स करेंगे। खूब अच्छे से हमें थोड़ा सा भून देना है और जितनी ज़्यादा भून जाती है सब्ज़ी ना, उतना ही अच्छा टेस्ट आता है। और अभी हम डाल देंगे इसमें पानी। तो पानी हमें अगर सूखी सब्ज़ी बनानी है तो बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है और अगर मुझे थोड़ा सा रसे वाली चाहिए, क्योंकि सूखी सब्जियों के साथ में और राइस के साथ में तो ये रसे वाली एक सब्ज़ी चाहिए चाहिए। तो उसके साथ में हमने डाल दिया है चार पांच कलियाँ खटाई की, जो खटाई स्टोर करके रख लेते हैं गर्मियों में। जैसे अभी आम आने लगे तो उसकी खटाई छील के रख लेंगे स्टोर करके, तो वो शेयर करेंगे आप लोगों के साथ कि कैसे हम रखते हैं। तो अभी एक तरफ हमारे राइस पक रहे हैं कुकर में, तो आज जब ज़्यादा लोग हैं तो फिर बड़े कुकर मैंने चढ़ा दिए, एक में राइस पक रहे हैं, एक में सब्ज़ी पक रही।
तो इस तरह से हमारे खाना जल्दी थोड़ा बन गया, बहुत जल्दी बन गया। तो अभी हम देख लेते हैं सब्ज़ी हमारी कैसी है। तो सब्ज़ी हमारी तीन सीटी आने के बाद ही अच्छी सी गल गई थी सब्ज़ी, क्योंकि गर्मी है, गर्मियों में आलू बहुत जल्दी गल जाते हैं। तो बहुत जल्दी हमारी सब्ज़ी पक गई है और अभी हम देख लेते हैं। तो सब्ज़ी हमारी पकी हुई है और अब हम साथ में डाल देंगे धनिया पत्ती। तो हरी पत्ती हमने डाल दिया है, धनिया पत्ती ज़्यादा तो ज़्यादा ही अच्छी लगती है। और चावल भी हमारे बन गए हैं, बाकी खाना भी हमारा तैयार है। तो अभी हम सर्व करने के लिए निकालेंगे। तो आलू बैगन की, हरे आलू बैगन की टेस्टी सब्ज़ी हमारी सिंपल सी तैयार है। फ्रेंड्स, मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, बाय।